अ question प्रेराडे लाव इलक्तो लिसस इससे रिलेटेड अब फेडोटि के जो इलक्तो लेटेड अब पहले उसका डायग्राम बनाएंगें को भी कर हैं कि यह एbelsितोर कि स्सट्रीज समें इसोष्पार के अंदर इस तरह जिए आप इलक्र майटिक सॉल्यूजल स्ट्क्रियों कोई साविज़र सिप्रायि वाला भी चारज हो सकता वाला भी ट्रिपल पॉजेटिव चार्ज वाला भी हो सकता है हम यहां पर केवल अभी दो टार्मिनल डिप्ट करें एक का नाम केथोड और दूसरे का नाम एनोर यह पॉजेटिव टार्मिनल है और यह नेगेटिव इस केश में इसको केथोड आप कंसीडर करते हैं और यहां पर इसको एनोट कंसीडर करते हैं जब आप इसमें इलक्टोलाइटि जो सोल्यूशन है उसका भी एक्जामपल ले लेते हैं मान लेजिए इसमें सोल्यूशन है इसमें को पर सल्पेट का वाटर के साथ है तो सोल्यूशन है अब क्या होगा इसमें देखिए क्वापर सल्पेट डिसोसियेट हो गया क्योंकि वह एलक्टोलाइट है सी यू तुप्लस एंडे सफटर डबल माैनस में यह होगया बैक्राम एक्व बाता के अब दीसोसियेशन हुआ मसें सोलrzyशन में क्या बने regret फिरा उतने यह्यान बहुत चारे अब आपने क्या किया डिसोसियेशन तो आटोमेटिक होगा पड़ यहां पर अब करेंट फ्लो किया करेंट फ्लो करना मतलब आपने इलेक्ट्रिसीटी मतलब आपने क्या फ्लो किया चार्ज और एक्सपेरिमेंट किया तो फ्लो करते हैं तो इलेक्ट्रोड पर डिपाजिटेड मास यह हां Electode पर Mass Deposit होगा उसकी Value क्या है AM Deposited Mass क्या Consider किया AM अब Electode पर अगर Keythode Terminal की बात करें तो Deposit कौन होगा वो समझ लिजए 8 Keythode Keythode Terminal पर Copper जाएगा Positive 1 जैसे ही आप Electricity Flow करोगे Copper Solution के अंदर पाजीटिव आयन है और वो वह सोलूशन सब्सक्राइब हो जहां यहां भी निस चाहर्च यह चाहरो सबस्क्राइब को पर सॉलिट में भूगा और उस पर भीडिट रिज़ोगे अ कि ये यह दिपाजिटेड मांस और इलक्रोड तो फेराड़े का फस्ट ला है इसके according कि किसी भी इलक्टोलाइटिक solution में जब हम charge flow करते हैं तो deposited mass उस charge के directly proportional होता है क्यों क्या है चार्ज का amount जो आपने उसमें इसके फ्रफ्लो किया क्यों amount of charge M deposited mass यह फेराडे के फस्ट ला से डारेक्ली प्रपॉस्ट आप क्यों क्या है क्यों चार्ज है वो चार्ज किसके एकवल होता है आई इंटू टीक है आई क्या है करन्ट जिसको मेजर किसम करते हैं वन एंपियर टाइम को किसम मेजर करेंगे वन सेकंड तो वन एंपियर इंटू वन सेकंड यह बनता है वन कूलाम के एकवल तो चार्ज क्या है चार्ज की यूनिट क्या हुई कूलाम वन एंपियर इंटू वन सेकंड इंटू एकवल तो वन कूलाम तो जो चार्ज है क्यों उसके प्लेस पर हम क्या रख सकते हैं आइटी एम प्रपोस्नाल आइटी है अब यहां कॉंस्टेंट पूटप करना पड़ेगा तो एम एकवल तू जैड आइटी जैड क्या है फिरादे के फर्स्ट लाखा और इसे जैड का नाम क्या है जैड है इलेक्ट्रोब केमीकल कॉंस्टेंट क्या नाम है इसका जैड का नाम है इलेक्ट्रोब केमिकल कॉंस्टेंट अब जैड क्या है इसकी डेफिनेशन समझे तो इस इक्वेशन नंबर फर्स्ट में क्या करें हम आई की वैल्यू कितनी पूटप कर दें वन एंपिया और टाइम कितना ले लें वन सेक तो बताब, I or T को आपने क्या कर दिया, unit, तो फार्मूला क्या आजाएगा, M equal to Z, एक पसंद नमबर 2 आ गए, आपने क्या प्रूव किया, Z की डेफिनेशन क्या है, Z is the constant, naming electrochemical constant is equal to the deposited mass M, कब, when one ampere current pass for one second through electrolytic solution, जब हम किसी electrolytic solution में, एक ampere current एक second तक flow करें, तो जो deposited mass है, electrolyte का terminal पर, उसी का नाम जैड है, जैड actually, electrochemical constant है, और ये deposited mass के equal होता, electrolyte के, जब आप one coulomb charge, means one ampere current, one second तक उसमें flow करें, clear? ये फेराडे का फास्ट एला है, इससे हम deposited mass का relation, charge से शो करते हैं, सबसे पहले, इसी ला को नोट करेंगे, और इस ला को नोट करने के बाद, फिर हम second ला के, second law of, फेराडे का electrolysis के second law, second law में क्या होगा समझे, होगे, second law, फेराडे का जो electrolysis ला है, उसमें different electrolytic solution है, अलग-अलग solution है, और उनी के बारे में उसने second ला का proposal किया, देखते हैं, क्या होता है, ये एक सोल्यूशन, ये दूसरा सोल्यूशन, और different electrolyte है, ये द्यान रड़न, सेम electrolytic solution नहीं है, ये तीनों में different electrolytic solution है, ये first, ये second, ये third electrolytic solution है, सेकंड ला की steady कर रहे हैं, फिर आडे का electrolysis ला का, second step क्या है, second ला क्या है, उसकी steady कर रहे है, ये electrode इसका, ये इसका electrode, ये इसका electrode, ये टर्मिनल सेकंड, सभी में दो-दो टर्मिनल होगे, और आपको बताना होगा, मैंने ये connect किये, ये voltmeter है, यहां से इसको connect किया, इसको इससे connect किया, और इसको इससे connect किया, बताएए ये connection, series में है या parallel, मैंने voltmeter के तुरू, हम current flow करेंगे, तो हमें उसका measurement भी आवश्या के, और मैंने तीनों ही electrolytic solution को connect कर दिया, तो आपका answer होगा, कि ये series में connection है, और series में जब connection होता है, तो equal amount की current उन में pass होती है, मतलब यहां लिख देता, ऐसे case में same current pass होगा, same current with same time, time भी same रहेगा, ये इसकी measurement, इसलिए series में connect है, parallel होते तो फिर current तीन पार्ट में divided होता है, यहां series में connection होता है, चलिए कितना current आपने पास किया, आप ये उसकी कोई लेना देना नहीं, ये solution किसका है, ये solution है NACL का, electrolyte होता NACL, उसका solution है, ये solution copper sulfate का है, ये भी electrolyte है, और ये aluminum chloride का है, तीन solution है, electrolyte के तीनों different है, क्योंकि electrolytic solution different होंगे, तभी फेराडे का second लाग, बात होगी, उसने different electrolytic solution के बारे में बोला है, चलिए, अब ये समझें इनकी तिन, कि यहां क्या होगा, यहां होगा कौन, अरे यहां NACL होगा ION, positive ION की बात करेंगे, जो positive ION की बात होती है, फेराडे के electrolysis ला में, वही negative ION की बात होती है, हम positive ION से समझेंगे, इस solution में कौन होगा positive ION, copper 2+, इस में कौन होगा, aluminum, 3 positive, यह solution के अंदर, आपने current pass किया, कितना current pass किया, वो भी सुन लीजिए, वन फेराडे, आपने current pass किया, अब यह वन फेराडे कहां से आया है, वन फेराडे होता क्या है, वन फेराडे चार्ज है, और यह वन फेराडे होता है, यह वन फेराडे होता है, वो biggest unit है, current हम चार्ज फ्लो कर रहे है, चार्ज की smallest unit क्या है, कूलाम, biggest unit क्या है, फेराडे में हमने करने बढ़ की, वन फेराडे क्या होता है, वन फेराडे का मतलब होता है, चार्ज आप, वन मॉल आफ इलेक्टरान, यह वन फेराडे की story, किसका चार्ज, वन मॉल इलेक्टरान का चार्ज, वन फेराडे के एकवल होता है, और वन फेराडे, वन फेराडे के सेकंड लाकी study कर रहे है, भूली यह मत क्या हम study क्या कर रहे है, अब हम वन फेराडे को calculate करें, वन फेराडे एकवल, चार्ज आप, वन मॉल आफ इलेक्टरान, तो वन मॉल किसके एकवल होता है, 6.023 into 10 power 23, यह दो वन मॉल है, वन मॉल इलेक्टरान हो गए, अब उन पर चार्ज है कितना है, यह इलेक्टरान पर चार्ज है कितना होता है, 1.6 into 10 power minus 19 coulomb, इसका हिसाब किताब लगाओ, कि calculation करोगे, तो यह coulomb में कितना आजाएगा, कितना, 9.6500 coulomb, इस्टोरी खत्म होई, फिर से हम सेकंड ला पर आ जाते हैं, मैंने आपको केवल कैलकूलेशन की है, वन फेराडे क्या होता है, तो वन फेराडे, वन मॉल इलेक्टरान के चार्ज के एकवल होता है, जो कैलकूलेट कर दिया, तो कहानी यहां से चलेगी फेराडे के सेकंड लागी, कि वन फेराडे एकवल टू, 9.6500 coulomb, क्योंकि स्मालेस यूनिट को यूज करते हैं, तो डिफिकल्टी आती है, इसलिए बिगेस यूनिट में कंवर्जन किया है, अब देखिए क्या होता है, हमने चार्ज तो सेंब फ्लो कीः था यह लिखा है, सेम करेंट विद आ सेम टाइम, अब हम यह सोचें कि इसमे अने इसा कंस्वीदर करें, इस पूरे इलक्टोलाइट, तीन सोलूसनें, इन तीनों में हमने सेम करेंट सेम टाइम तक फ्लो किया, हमने वन फेराडय चार्ज फिलो किया कितना गिया न फेराडय कितने कुलाम चार्ज फिलो किया होगा इतना अब पहले फ़र्स्ट वाला जो इलेक्ट्रोलाइसित सॉलूस ने उसकी बात करें उसमें यहाँ केतोर टर्मिनल पर डिपाजिट कौन हुगा कि सोडियों कि अधे सोडियम पाजेटिव आए ने तो सोडियम इटी पाजीट होगा ना के तोट पर सेकंड में कौन डीपाजीट हुआ कॉपर यह डीपाजीट हो गया मास्त और तीसरा यहां एल्यूमिनम डीपाजीट होगा आपने वन फेराडे चार्ज तीनों में सिरीज में इसलिए तीनों में ही वन फेराडे चार्ज फलो किया है वो 96500 कूलाम के इकवाले अब कहानी क्या होगी तीनों की सुनिए गेंगेंगे होगा तो एक इलक्तान को गेंद करता है यह गेंद किया और यह में और यह में कन करेंद की कओं अभिननम की स्टोरी क्या होगी की तीरी पाजीट101 सेौश आजए तो वो तीन इलक्ताइंटान लेगा कैठोड से हो तब कैठोड टर्मिनल पर इपाजित होगा और सॉलीटेस में यह अनुट औरेस्ट में एं तिनों क Всॉडियम ने एक लक्तान एक्शेंज किया मतलए किया एक फिरिदक्स फ्रसेस होता है यहथोड टर्मिनल पर इलेक्टान को गेन किया गेन करके वो सॉलिट में कनवर्ट हुआ डिपाजिट हो गया अब देखते हैं चार्ज तो हमने सेम करण सेम टाइम तक फ्लो किया था सेम आई एंड सेम टी क्योंकि यह सिरीज में कनेक्ट है और हमने एसा कंसीडर किया कि हमने वन फेराडे चार्ज अपलो गिया तो सोडियम कितने ग्राम डिपाजिट होगा कोई भी मटेरियल यही फेराडे का सेकंड लाए जब किसी डिफरेंट इलेक्टोलाइटिक सॉल्यू होता है फिर से दियान से सुन लिजिए यह फेराडे का सेकंड लाए लेक्टोलिशिस का किसी भी इलेक्टोलाइटिक सॉल्यूशन जो सिरीज में कनेक्ट है डिफरेंट इलेक्टोलाइटिक सॉल्यूशन है उनमें जब हम करेंट फ्लो करते हैं चार्ज फ्लो करते हैं तो पर deposited mass उनके equivalent mass के एकवल होता है अब देखते हैं कितना charge flow किया आपने पन फेराड है यह तो decide हो गया ना sodium का equivalent mass पता करें equivalent mass of sodium क्या फार्मूला है molar mass upon charge यह फार्मूला है अब देखो sodium का molar mass कितना होता है 23 ग्राम दुनिया जानती है यह लिख देथा sodium का molar mass क्या होता है 23 ग्राम copper का क्या होता है 63.5 ग्राम aluminum का होता है 27 ग्राम यह सब के molar mass है clear अब कहानी सुनिया फेराडे का second लाएगा फेराडे का second लाएगा different electrolyte solution में सेम करन्ट सेम टाइम तड़ प्लो करें तो उनके इलेक्ट्रोड पर deposited mass उनके equivalent mass के एकवल होता है molar mass के एकवल नहीं तो deposited mass equivalent mass के बराबर होगा देखते हैं equivalent mass आप sodium sodium का equivalent mass पता करने का फार्मूला है molar mass अपन चार्ज यह पहले पढ़ा चुके फैक्टर होता deposit कितना चार्ज है one कितने ग्राम deposit होगा sodium 23 ग्राम क्योंकि 23 ग्राम उसका equivalent mass है यहां अलिग देता sodium कितने ग्राम deposit हुआ 23 ग्राम कितने से वन फेराडे से यह रिलेस्टान है कि वन फेराडे चार्ज आपने फ्लो किया था तो sodium अपने equivalent mass के एकवल डिपाजिट होगा 23 ग्राम क्वापर के पास चलते हैं क्वापर का equivalent mass पता करें इक्विलेंट मास आप कॉपर एकवाल डू मोलर मास अपन चार्ज मोलर मास कितना है 63.5 divided by 2 उस पर दो पाजेट इव चार्ज है तो डिपाजिट कितना होगा 31.75 ग्राम क्वापर वन फेराडे के थू तो 31.75 ग्राम डिपाजिट होगा और एल्यूमिनम मास पता करो एल्यूमिनम का मोलर मास अपन चार्ज 27 divided by 3 उस पर दो नाइन ग्राम मतलब एल्यूमिनम वन फेराडे से नाइन ग्राम डिपाजिट होगा ना कि 27 ग्राम यही फेराडे का सेकंड ला है क्या है फेराडे का सेकंड ला एकॉर्डिंग तू सेकंड फेराडे ला आप इलेक्टोलिसीज इन केस आप डिफरेंट इलेक्टोलाइटिक सोल्यूशन डिपाजिटेड मास ओन इलेक्टोल इक्वल टू देयर इक्वलेंड मास वेन करन्ट सेम करन्ट सेम टाइम कि लिए नोट करिए इसको में आपको डिक्टेट कर देता पूरी कहानी को आपको नोट करना अब कर देगा रिकार्डिंग में यह भी आजा एक रिकार्डिंग स्टाट कर देगा तो यहां तीन एक का नाम M1, M2, M3 यह डिपाजिटेड मास और डिपाजिटेड मास डारेक्ली प्रपोर्शनल किसके होगा M की वैल्यू क्या होती है फस्ट अला से, यह M की वैल्यू फस्ट अला से, तो क्या करें, M की प्लेस पे क्या लग दें, ZIT, यह constant भी put up हो गया, यह E के एक्वल हो गया, अब E क्या है, E, chemical constant के नाम से famous, वो electrochemical constant था, यह केवल, constant के नाम से famous है, equivalent mass है, इसका मतलब सी दिसी बात, अब अगर इस फार्मूले में कर दें, I equal to one ampere, और T equal to one second, तो दुनिया जानती है, के Z किसके equal हो जाएगा, E के, अगर इस बात समझ में, मतलब क्या हुआ, अरे Z electrochemical constant था, वो equivalent mass के एकवल हो गया, कब, जब आप एक ampere current एक second तक उस electrolytic solution में flow कर, और deposited mass calculate करने का फार्मूला क्या है, E into I into T, किसी भी electrode पर, अगर different electrolyte है, same electrolyte है, कुछ भी है, आपको अगर उस पर deposited mass पता करना, तो ये formula direct लगाना, इससे answer आ जाएगा, E क्या है, अरे E equivalent mass है, और इसको पता करने का फार्मूला, molar mass upon charge, ये लगाना पड़े है, आई, numerical में given देगा, T, time in second put up करना द्यान देखिए, 9, 6, 5, 0, 0, कुलाम, ये तो फार्मूला की unit है, तो deposited mass आपको आजाए, ये second law फार्मूला है, इसको note करिए, दो तिन definition में बोल दूँगा, और deposited mass का फार्मूला आपके सामने है, लिखी है, फार्मूला नोट कर लीजिए, उसमें कोई statement नहीं बोलना मेरे को, जैड मेंने EK एकवल प्रूव कर दिया, साधिया मुलानी की आवाज नहीं आ रही है, आज क्या बात है, समझ में आये फेराडे के दोनों ला, ये सर, अब एक काम आप सभी को करना है, आपके पास board book होगी, और board book में मैंने जितना आपको conductivity, sale constant के फार्मूले पढ़ाए हैं, आज दो numerical कराए थे, और भी कल करेंगे दो चार्ड numerical, आपकी जो board book है, उसमें से उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल प्राब्लम सौल करें, sale constant, resistance, conductivity के, molar conductivity, इनके न्यूमेरिकल दे रखे board book में वो सब सौल कर लेजिए, आजाएंगे सब, कोई प्राब्लम नहीं आएगी, क्यलकूल ऐसा नहीं उसमें, कल हम start करेंगे फेराडेला के न्यूमेरिकल, क्योंकि फेराडेला में भी ला बोर्ड के एक्जाम में आएगा, और बोर्ड का एक्जाम तभी होगा जब कोरोना मर जाएगा, कोरोना भी जिन्दा है, इसलिए 50-50% पॉसिबिलिटी मान के चलिए, CBSC ने तो अपना सिलेबस कम कर दिया है, पेटर्न चेंज कर दिया है, दो पार्ट में एक्जाम लेगा हो, आदा सिलेबस सेमिस्टर सिस्टम टाइप कर दिया है, आदा एक्जाम अक्टूबर में लेगा, फिर कोरोना आ जाएगा, तो आदा मना कर देगा, और बोलेगा फस्स सेमिस्टर के बेस पर सब पास, तो 50-50% पॉसिबिलिटी है, कि हमारा जंदल प्रमोशन हो जाए, और एक रिकार्डिंग स्टार्ट है, गडबल हो जाएगी.